Which of the following country in the world has the maximum number of the elephants? तो ये बताइए दुनिया में कौन सी ऐसी कंट्री है जिसके अंदर हाथियों की संख्या जो है ना वो सबसे ज्यादा है। अगर यही क्वेश्चन अगर आपसे क्या पूछा जाए कि आपका आंसर जो है ना वो हो जाएगा इंडिया। तो आपसे पूछेंगे ना कि अगर एशिया के अंदर पूछा जाए कि एशिया के अंदर हाथियों की संख्या सबसे ज्यादा कहाँ पे है, तो आपको याद रखना है एशिया के अंदर हाथियों की संख्या सबसे ज्यादा भारत यानी कि हमारे इंडिया में है। कितनी है? तो टोटल एशिया के 50 टू 60 परसेंट जो है ना वो हाथी भारत के अंदर पाए जाते हैं। लेकिन यही क्वेश्चन अगर आपसे वर्ल्ड वाइड पूछा जाए कि सबसे ज्यादा हाथियों की संख्या कहाँ पे है, तो आपको लिखना है बोट्सवाना। बोट्सवाना कौन सी कॉन्टिनेंट का हिस्सा है? तो अफ्रीकन कॉन्टिनेंट का ये हिस्सा है। उसके अलावा एक पॉइंट याद रखिए कि अगर हम भारत के पर्सपेक्टिव में बात करते हैं तो आपको ये जान के बहुत ही खुशी होगी कि दुनिया भर में सबसे ज्यादा शेर और सबसे ज्यादा टाइगर जो है वो कहाँ पे है? भारत के पास है। ठीक है, सबसे ज्यादा टाइगर और सबसे ज्यादा जो लायन है, शेर है, वो इंडिया के पास है। चीते इंडिया में नहीं है, उनको भी मध्य प्रदेश के कुनो नेशनल पार्क में लाए जाने की कवायद की जा रही है। लेपर्ड भी हमने, लेपर्ड बोलते हैं, लेपर्ड तेंदुआ जिसको बोला जाता है, तो लेपर्ड जो है वो भी हमने भारत के अंदर वापस लाने के लिए कंजर्वेशन जो है वो शुरू करने की कवायद की है, जो कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 से भारत के अंदर यहाँ पे किया जा रहा है। तो एशिया में सबसे ज्यादा भारत के अंदर याद रखिए, और जब आपसे कॉन्टिनेंट वर्ल्ड वाइड पूछा जाए तो बोट्सवाना। अभी बोट्सवाना कहाँ पे है, तो जरा अफ्रीका का मैप देखिए, सदर्न पार्ट में बोट्सवाना जो है वो लोकेटेड है। यहाँ पे देखिए ये वाला, ये जो है वो बोट्सवाना हो गया। अब यहाँ पे अगर आपसे पूछा जाए कि बोट्सवाना लैंडलॉक कंट्री है, तो बिल्कुल याद रखिए बोट्सवाना चारों तरफ से ना ले घिरा हुआ है, जिम्बाब्वे, स्वाजीलैंड, नामीबिया, एंगोला, सारी की तरफ कंट्रीज से घिरा हुआ है। तो जो भी कंट्री जो है ना वो बाकी सारी कंट्री से ही घिरा होता है, कोई वाटर बॉडी नहीं होती है, उसको लैंडलॉक्ड कंट्री बोलते हैं। और ऐसी इस अफ्रीका के अंदर बहुत सारी कंट्रीज हैं। अफ्रीका के अंदर टोटल 54 कंट्रीज हैं यहाँ पे, उसमें से सारी की सारी छोटी छोटी कंट्रीज पूरी याद रख लीजिए। अफ्रीका अकेला ऐसा कॉन्टिनेंट है जिसके साथ, जिसके ऊपर से चारों इंपॉर्टेंट लाइंस पास करती हैं, जैसे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, इक्वेटर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, कर्क रेखा, विषुवत रेखा और मकर रेखा। दूसरा यहाँ पे प्राइम मेरिडियन बोलते हैं, तो प्राइम मेरिडियन भी अफ्रीका से पास करती है, इसीलिए अफ्रीका को बोला जाता है कि ये ना धन धान्य कहते हैं या फिर एनवायरनमेंट के हिसाब से बहुत ज्यादा धनी है, काफी तरीके के एनवायरनमेंट जो है वो अफ्रीका के अंदर पाया जाता है। लेक विक्टोरिया जो है वो यही अफ्रीका में ही स्थित है, और ये लेक विक्टोरिया युगांडा, तंजानिया और केनिया, इन तीनों पार्ट के या इन तीनों बॉर्डर से मिलता है, जहां से एक नदी निकल के इजिप्ट के मुखाने से जाती है अलेक्जेंडेरिया, अलेक्जेंडेरिया से बाहर मेडिटेरियन सी में निकल जाती है। और ये नदी कौन सी है? दुनिया की सबसे बड़ी नदी जो बोली जाती है, नाइल नदी या नील नदी, जिसको इजिप्ट की लाइफलाइन भी बोला जाता है, ये कहाँ पे लोकेटेड है?
अफ्रीका कॉन्टिनेंट में लोकेटेड है, ठीक है। तो ये याद रखिए। अच्छा, भारत के अंदर जो एलिफेंट प्रोजेक्ट शुरू किया गया था वो 1992 में प्रोजेक्ट किया गया था, मतलब स्टार्ट किया गया था, तो ये भी याद रखिएगा। अच्छा, बोट्सवाना में आपसे पूछे कि हाथियों की संख्या है कितनी, तो ये भी तो याद रखना पड़ेगा ना, तो एक लाख तीस हजार, राइट, ये मैक्सिमम नंबर है। और एक लाख दस हजार से शुरू करते हैं, एक लाख दस हजार से एक लाख तीस हजार तक के हाथी, मतलब नंबर में इतने हाथी जो है ना वो बोट्सवाना के अंदर लोकेटेड है।